नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है aman gojre और आप देख रहे हैं techtalk. और आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं दो मोबाइल्स के बारे में। जी हां दोस्तों, एक तरफ है एप्पल का iPhone 6s और दूसरी तरफ है Redmi का Note 7 Pro। तो दोस्तों आज हम इन दोनों फोन्स की आपस में जो है टक्कर करवाएंगे। ऐसे नहीं दोस्तों, हम यहाँ पे इन दोनों मोबाइल्स का जो है speed test करने वाले हैं और हम कैमरा टेस्ट भी इन दोनों फोन्स का करेंगे और यहाँ पे हम PUBG play भी इन दोनों मोबाइल्स के अंदर करेंगे। तो हम फुल टू कंपैरिजन करने वाले हैं इन दोनों मोबाइल्स का कि कौन सा फोन आपके लिए बेहतर होने वाला है। यहाँ पे मैं बात करूँ iPhone 6s की, तो यहाँ पे आपको जो है इसमें थोड़ी छोटी बैटरी देखने को मिलती है और यहाँ पे जो आईफोन के अंदर बैटरी है वो 1750 mAh की बैटरी है, तो काफी ज्यादा छोटी बैटरी है। और वहीं पे अगर हम बात करें Redmi Note 7 Pro की, तो यहाँ पे इसमें आपको 4000 की जो बैटरी है वो देखने को मिल जाती है, काफी डिफरेंस है। और अगर हम बात करें इन दोनों के चिपसेट्स की, तो एप्पल के अंदर आपको iPhone 6s के अंदर आपको A9 इनका चिपसेट देखने को मिलता है, जबकि अगर हम बात करें यहाँ पे Note 7 Pro की, तो यहाँ पे आपको snapdragon 670 processor देखने को मिलता है। तो हम यहाँ पे कंपेयर करने जा रहे हैं इन सब चीजों को और देखने जा रहे हैं कि क्या iPhone 6s की डबल कीमत है जो वो उतनी स्पीड देती है आपको कि आप उस पर डबल पैसे खर्चें, या फिर Redmi Note 7 Pro आपके लिए एक बेटर चॉइस है। तो बिना किसी देरी के दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम इन दोनों फोन्स का कंपैरिजन करने जा रहे हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप अभी अगर इस चैनल पे न्यू आए हैं तो प्लीज इस चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि मैं आगे भी ढेर सारी ऐसी वीडियोस लेके आने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं कि हमारी बैकग्राउंड में जो सभी ऐप्स हैं वो बंद हैं और अब हम सबसे पहले इसका speed test दोस्तों यहाँ पे करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे ओपन करते हैं YouTube और देखते हैं कि किस मोबाइल में YouTube जल्दी ओपन होता है। तो दोस्तों यहाँ पे डेफिनेटली जो YouTube है वो Note 7 Pro में जल्दी लोड हुआ है, तो एक पॉइंट यहाँ पे जाता है Note 7 Pro को। इसके बाद यहाँ पे हम गाइस इसका ऐप स्टोर जो है वो ओपन करके देख लेते हैं। तो यहाँ पे भी डेफिनेटली जो ऐप स्टोर है वो यहाँ पे जल्दी प्ले स्टोर लोड हुआ है, तो यहाँ पे भी सेकंड पॉइंट जो है हम देंगे यहाँ पे Note 7 Pro को। दोस्तों उसके बाद हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं इंस्टाग्राम ऐप को और हम देखते हैं कि कौन से मोबाइल में यहाँ पे जल्दी इंस्टाग्राम ओपन होता है। तो यहाँ पे जो इंस्टाग्राम लोड होने का जो थोड़ा सा दोस्तों बेनिफिट रहा है वो रहा है यहाँ पे आईफोन में, तो यहाँ पे आईफोन ने जल्दी इसको लोड किया है। और अब हम दोस्तों ओपन कर लेते हैं फ्लिपकार्ट को और देखते हैं किस मोबाइल में जल्दी यहाँ पे फ्लिपकार्ट ओपन होगा। तो डेफिनेटली यार यहाँ भी जो स्नैपड्रैगन है वो काफी ज्यादा फास्ट निकला, यहाँ पे काफी अच्छे से लोड किया। और यहाँ पे अगर हम बात करें ब्राउजर की, तो यहाँ पे ब्राउजर जल्दी आईफोन में जो है दोस्तों लोड हुआ है, हल्का सा फास्ट था, लेकिन यहाँ पे फर्क यहाँ पे जरूर देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करें यहाँ पे फेसबुक मैसेंजर की, तो यहाँ पे Note 7 Pro में जो है वो फेसबुक मैसेंजर जल्दी लोड हुआ है एज कंपेयर टू एप्पल के। और अब हम अगर यहाँ पे ओपन करें यहाँ पे कैमरा दोस्तों, तो हम कैमरा यहाँ पे ओपन करके देखते हैं कि किस फोन में जो है कैमरा जल्दी ओपन होता है। कैमरा दोस्तों डेफिनेटली बिना किसी दुविधा के यहाँ पे आईफोन में जल्दी लोड हुआ है, तो डेफिनेटली ये प्लस पॉइंट है। और अब अगर हम बात करें गैलरी की, तो हम यहाँ पे दोनों मोबाइल में फोटोज ओपन करते हैं, तो गैलरी भी जो है आईफोन में दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले लोड हुई है और उसके बाद यहाँ पे Note 7 Pro में यहाँ पे आपको ओपन देखने को मिलती है। उसके बाद दोस्तों अगर हम यहाँ पे बात करें फेसबुक ऐप की, तो देखते हैं कि कौन से फोन में आपको फेसबुक जल्दी, यहाँ पे Note 7 Pro में डेफिनेटली जो फेसबुक है वो जल्दी लोड हुई है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं टिकटॉक जो है वो रिमूव कर दिया गया है प्ले स्टोर से। और इसके बाद दोस्तों हम कर लेते हैं PUBG test. PUBG बहुत ज़्यादा मोबाइल्स में हमें देखने को मिलती है और हम देखते हैं कि किस मोबाइल में जो जल्दी PUBG load होती है। यहाँ पे अगर ओपनिंग की बात करें तो ओपन तो डेफिनेटली आईफोन में हुई है जल्दी PUBG। और उसके बाद देखते हैं कि कौन सी गेम ज़्यादा जल्दी स्टार्टअप करती है। फिलहाल अगर हम देखें तो डेफिनेटली आईफोन आगे चल रहा है। तो यहाँ पे डेफिनेटली जो हमारी PUBG है वो लोड हो चुकी है यहाँ पे एप्पल पे। तो यहाँ पे बिना किसी दुविधा के एप्पल ने जो है बाजी मार ली है। इसके बाद अगर हम दोस्तों बात करें मैसेजेस की, तो यहाँ पे हम मैसेजेस को करते हैं लोड। तो मैसेजेस भी डेफिनेटली यहाँ पे आईफोन में जल्दी लोड हुए हैं बजाय के Redmi Note 7 Pro के। यहाँ पे हमारे पास दोनों मोबाइल में जो gaana.com है और अगर हम उसे लोड करें तो यहाँ पे भी हल्का सा जो है आईफोन में फर्क है, बिल्कुल थोड़ा सा ही फर्क है यहाँ पे, लेकिन आईफोन में ज्यादा जल्दी जो है gaana.com load हुआ है। यहाँ पे दोस्तों अब हम बात करते हैं दोनों मोबाइल्स की परफॉर्मेंस की। यहाँ पे अगर मैं बात करूं एप्पल के आईफोन की, तो यहाँ पे इसके अंदर आपको 81% जो है वो बैटरी यहाँ पे देखने को मिल जाती है। लेकिन अगर मैं यहीं पे बात करूं Redmi Note 7 Pro की, तो यहाँ पे जो फिलहाल बैटरी का स्टेटस है वो है 88%। तो हम यहाँ पे 15 मिनट्स के लिए दोनों मोबाइल्स के अंदर जो है PUBG run करेंगे और देखेंगे कि किस मोबाइल के अंदर बैटरी की ड्रेनेज ज्यादा होती है। डेफिनेटली आईफोन की बैटरी छोटी है, तो यहाँ पे आईफोन की बैटरी जल्दी डाउन होगी, लेकिन कितनी डाउन होगी हम इस वीडियो में ये देखने वाले हैं। यहाँ पे गाइज अगर मैं ग्राफिक्स की बात करूं तो Redmi Note 7 Pro में जो आपको PUBG के ग्राफिक्स हैं वो यहाँ पे आपको HD और हाई में देखने को मिल जाते हैं। और अगर मैं बात करूं स्मूथ की तो आपको स्मूथ पे जाके आप अल्ट्रा पे कर सकते हो। अभी हम HD और हाई में खेल रहे हैं यहाँ पे ग्राफिक्स में। और अगर मैं बात करूं एप्पल के आईफोन की तो यहाँ पे भी अगर हम ग्राफिक्स की बात करें तो यहाँ पे हम HD और हाई में प्ले कर रहे हैं। और अगर हम स्मूथ में जाए तो स्मूथ में भी हम यहाँ पे हाई पे कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल जो हम चैटिंग प्ले कर रहे हैं वो दोनों में HD में गेम प्ले कर रहे हैं और हाई में प्ले कर रहे हैं, तो दोनों में कोई भी डिफरेंस यहाँ पे नहीं है। तो दोस्तों यार यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें 15 मिनट्स जो हैं वो ऑलमोस्ट यहाँ पे दोनों मोबाइल्स पे PUBG run करते हुए हो गए हैं। तो अब हम इस टाइमर को स्टॉप कर देते हैं और अब हम यहाँ पे जाके देखते हैं कि किस मोबाइल में कितनी ज़्यादा बैटरी जो है ड्रेन हुई है और कितना ज़्यादा यहाँ पे हमें हीट दोनों मोबाइल्स में महसूस जो है वो होती है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ पहले Redmi Note 7 Pro की, तो यहाँ पे इसकी बैटरी जो है वो आपको 82% यहाँ पे शो कर रहा है दोस्तों। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पे एप्पल आईफोन की, तो यहाँ पे जो बैटरी है वो 53% रह गई दोस्तों। काफी ज्यादा जो है यहाँ पे बैटरी ड्रेन हुई है एप्पल आईफोन में। तो नो डाउट यार एप्पल आईफोन की बैटरी जो है वो छोटी है, लेकिन हम यहाँ पे कंपैरिजन कर रहे हैं तो हमें ये कंपैरिजन करना भी यहाँ पे जरूरी है। इसके बाद अगर हम यहाँ पे बात करें दोनों मोबाइल्स के कैमरा की, तो अगर हम यहाँ पे दोनों मोबाइल्स का कैमरा ओपन कर लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे हमने दोनों मोबाइल्स का कैमरा ओपन किया और अगर हम इसकी यहाँ पे फोटो की बात करें, यहाँ पे अगर हम इस मोबाइल की जो है क्लैरिटी चेक कर लेते हैं, एक छोटा सा ऑब्जेक्ट यहाँ पे हम रख लेते हैं और हम दोनों मोबाइल से जो है पिक्चर लेंगे और देखेंगे कि किस मोबाइल में जो है वो पिक्चर जल्दी क्लिक होती है दोस्तों। तो डेफिनेटली यार यहाँ पे मुझे जहाँ पे लग रहा है कि हाँ यहाँ पे डेफिनेटली गाइस थोड़ा सा जो बिल्कुल मिली पॉइंट का फर्क है यहाँ पे, तो वो एप्पल में थोड़ी सी जल्दी पिक क्लिक होती है एज कंपेयर टू यहाँ पे अगर हम बात करें Redmi Note 7 Pro की। और अगर हम यहाँ पे क्लैरिटी की बात करें तो क्लैरिटी गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो Redmi Note 7 Pro का कैमरा है उसमें थोड़ी ब्लैकिश फोटो आई है, लेकिन यहाँ पे या तो ब्राइटनेस का इशू हो सकता है फोन की ब्राइटनेस जो है वो इतनी ज़्यादा नहीं इन्होंने अच्छे से डेवलप की है, लेकिन फ़ोन की जो स्क्रीन है वो एप्पल आईफोन में ज़्यादा ब्राइटर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर मैं क्वालिटी की बात करूँ तो पिक्चर क्वालिटी यहाँ पे दोस्तों मुझे सेम ही नजर आ रही है, क्योंकि इसमें जूम ज़्यादा हो रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं, और एप्पल आईफोन में जूम कम हो रहा है। तो पिक्चर क्वालिटी ऑलमोस्ट दोनों की सेम है, लेकिन जो क्लिक शटर स्पीड है और कैमरा ओपन की स्पीड है वो डेफिनेटली iphone 6s की बेहतर है Redmi Note 7 Pro से। दोस्तों यहाँ पे हमने कंपैरिजन किया इनकी ऐप्स का, जहाँ पे हमने काफी सारी ऐप्स को यहाँ पे दोनों मोबाइल्स में रन किया एक साथ पे और देखा कि किस मोबाइल में स्पीड ज्यादा थी। कुछ ऐप्स में यहाँ पे आपको Redmi Note 7 Pro में ज्यादा स्पीड देखने को मिलती है, कुछ में आपको यहाँ पे Apple के iPhone में ज्यादा स्पीड देखने को मिलती है। लेकिन अगर मैं ओवरऑल बात करूं यहाँ पे जो Apple iPhone के सिस्टम सॉफ्टवेयर्स हैं, जैसे कि आप कैमरा की बात कर लें या फिर गैलरी वगैरह की बात करें, तो वो डेफिनेटली यहाँ पे ज़्यादा फास्ट ओपन होते हैं। लेकिन अगर हम बात करें थर्ड पार्टी ऐप्स की, तो डेफिनेटली वहां पे कहीं ना कहीं Redmi Note 7 Pro ने बाजी जरूर मारी है। तो दोस्तों अगर हम बात करें दोनों फोन की प्राइसिंग की, तो प्राइसिंग भी यहाँ पे काफी ज्यादा फर्क है इन दोनों फोन्स का। आपको ऑलमोस्ट डबल कीमत पे यहाँ पे आईफोन देखने को मिलता है, जबकि Redmi Note 7 Pro आप हाफ कीमत पे ले सकते हैं। और अगर हम बात करें कंपैरिजन का, तो इन दोनों का ये था आज का कंपैरिजन। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो पे लाइक जरूर कर देना और कमेंट करके बताना आप किस तरह का और कंपैरिजन Redmi Note 7 Pro का देखना चाहते हैं किसी और मोबाइल के साथ। मैं पूरा पूरा ट्राई करूंगा कि आपके लिए वो लेके आने की। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज यार वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि काफी टाइम लगता है ऐसी वीडियो को बनाने के लिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम एंड टेक केयर।